And good morning all of you. How are you today? Fine. Okay, today we are going to learn subject math class four. Okay, class four की मैथ की बुक है ये और हम पढ़ रहे हैं chapter seven introduction to decimal. Okay, हमने सेवन पॉइंट टू कंप्लीट कर लिया, अब हम आ गए हैं सेवन पॉइंट थ्री में। ओके, चलिए देखिए पेज नंबर सेवेंटी एट है ये, ठीक है। How do you read this decimals? Write them. A few examples have been done for you. Okay, one point five, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, वन पॉइंट फाइव, इसको आपको लिखना है। इसी तरीके से इसको five point eight, twenty six point five, thirty seven point six, one hundred fifty eight point one, one hundred eighty point three, zero point one five, three point three six, twenty six point five six, इस तरीके से आपको इसको फिल करना है। ओके, आपको समझ में आ गया। इसको नंबर नेम लिखना है और ये जो आ, बीच का मैंने बताया था यही डेसिमल है और यही जो है पॉइंट है, इसको पॉइंट कहा जाता है। ओके, तो आपको इसी तरीके से लिखना है और पॉइंट के बाद वाला जो भी नंबर्स होते हैं, है ना, डिजिट होते हैं, जो भी डिजिट होते, डिजिट्स होते हैं उसको थर्टी सिक्स नहीं पढ़ा जाता है, थ्री एंड सिक्स पढ़ा जाता है। ओके, ठीक है, तो आप इसको देख के आपको समझ में आ गया होगा, आप इसको फिलअप करिएगा बुक में, ये आपका होमवर्क है। ओके, चलिए exercise सेवन पॉइंट थ्री को देखते हैं। Read this number out loud and write their notations. Okay, same जो आपने ऊपर में किया उसी के अकॉर्डिंग है ये zero point five, one point seven, twenty four point eight zero. Okay, आपको इसको फिलअप करना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, write each of the following as decimals. Okay, यहाँ पे इसको नंबर नेम के साथ में दिया गया है जिसको नंबरिंग करना है। ओके, यहाँ पे दिया है देखिए टू पॉइंट टू, तो आप लिखोगे टू पॉइंट टू। ओके, इस तरीके से forty point four zero forty point six two यहाँ पे आपने लिख दिया। फोर्टीन पॉइंट एट, तो fourteen one four fourteen point eight लिखोगे। सिक्सटी टू पॉइंट वन, तो आप लिखोगे सिक्सटी टू इस तरीके से पॉइंट वन। ओके, मैंने आपको दो डन करके दिया है, बाकी दो आपका होमवर्क है, इसमें भी एक आपका होमवर्क है। ओके, देखिए question number three, identify the whole number part and the decimal part in the following decimals numbers. Okay, अब इसमें आपको whole parts, whole number parts और डेसिमल पार्ट्स आपको बताने हैं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था, थ्री पॉइंट फाइव अगर है तो ये आपका नंबर पार्ट है और ये आपका डेसिमल पार्ट है, है ना। पॉइंट के राइट साइड वाला आपका क्या है, डेसिमल पार्ट्स है एंड लेफ्ट साइड आपका नंबर पार्ट है, ठीक है, होल नंबर पार्ट है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, तो इसमें जीरो होल नंबर पार्ट है और सिक्स सेवन जो है डेसिमल नंबर पार्ट है। ओके, इसमें थर्टीन आपका होल नंबर पार्ट है, फाइव इसमें आपका डेसिमल नंबर पार्ट है। इसी तरीके से वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री आपका होल नंबर पार्ट है and zero point zero five जो है क्या है आपका डेसिमल नंबर पार्ट है। ओके, चलिए देखते हैं, let's practice, let's revise. Okay, फर्स्ट आपका दिया है fill in the blanks the decimal form of one by ten. इसको आपको डेसिमल फॉर्म में लिखना है, तो आपने देखा है exercise-7.1 में है ना, 0.4 लिख के आपने इसको डेसिमल फॉर्म में लिखा था क्योंकि ये टेंथ के स्थान पे, टेंथ के वैल्यू पे है, ठीक है। सेकेंड देखिए B, the decimal form of fourteen by hundred, तो आप क्या लिखोगे, 0.15। Okay, a decimal number has two parts, आपको नाम लिखना है कौन कौन से होते हैं, ठीक है। तो वोल और decimal parts, whole number parts होते हैं और डेसिमल पार्ट्स होते हैं। डी देखिए, in the decimal number 1.15 is the decimal part, sorry हाँ, blank is the decimal part and blank is the whole number part. तो होल नंबर पार्ट आपका क्या है, मैंने 7.3 में अभी आपको पिछला बताया ना, जो राइट साइड में डेसिमल के राइट साइड में वो क्या है आपका डेसिमल नंबर है, और जो लेफ्ट साइड में है वो आपका क्या है, होल नंबर है। तो यहाँ पे 1 जो है लेफ्ट साइड में है तो ये होल नंबर है, एंड 15 जो है आपका डेसिमल नंबर्स पार्ट है। ओके, इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में दिया है answer the following questions. Okay, आपको एक आंसर दिया, क्वेश्चन दिया गया है जिसके अकॉर्डिंग ये पिक्चर ड्रॉ की गई है और आपको इसको आ, बताना है। ओके, इसके ऊपर जो क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं उसको आपको लिखना है। तो देखते हैं A, in the given figure, A को देखना है आपको, what is the decimal form of the red shaded portion. Okay, red shaded portion का डेसिमल फॉर्म आपको लिखना है। तो देखिए यहाँ पे रेड शेडेड कौन सा है, 1 2 एंड 3 है ना। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, 3, और ये बॉक्सेस कितने के हैं, बाई 10 के, है ना। तो आप इसको क्या लिखोगे डेसिमल फॉर्म में, 0.3। तो इस तरीके से आपने इसको 0.3 लिखना है। ओके, बी भी देखिए, in the given figure B में what is the decimal form of the blue shaded portion. Okay, इसमें ब्लू शेडेड को देखना है, इसमें आपने रेड कलर को देखा, इसमें आपको ब्लू से जो वो ब्लू कलर से जो फिल किया गया उसको देखना है। ये भी 1 2 3 है, है ना, आप इसको 0.3 लिख दोगे। इसी तरीके से सी में दिया गया in the given figures which colour represent 0.15, ठीक है। तो आप इसको येलो कलर को और जो आपका ब्लू कलर है इसको आप गिनोगे, ओके, काउंट करोगे, और जो 15 में रहेगा उस कलर को आप बताओगे। तो इसमें जो है येलो को क्या है, 15 पार्ट में है। ओके, 15 0.15 को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, क्यों? क्योंकि ये 100 वाले में है, है ना। डी इसमें दिया है in the given figure what is the decimal form of the green shaded option. आपको जो इसमें ग्रीन शेडेड दिए गए हैं उसको काउंट करना है, ओके, और उसके डेसिमल फॉर्म को लिखना है। ई में दिया है येलो शेडेड पोर्शन, ओके, तो येलो इसको आपको काउंट करना है और काउंट करने के बाद में उसको आपको डेसिमल पर, डेसिमल फॉर्म में लिखना है। Is that okay ना? I hope आप कर लोगे। चलिए देखते हैं थ्री।
Question number three, write the decimal form for the given fraction and represent them by colouring in the square grids. Okay, आपको decimal form of for the given fraction, fraction दिया गया है जिसमें आपको जिसको आपको डेसिमल फॉर्म में लिखना है। ओके, तो ये तो आपसे हो गया, यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू नाइन लिख दोगे, यहाँ पे zero point nine, zero point seven, ठीक है। अब इसमें एक पिक्चर भी दी गई है जिसको आपको कलर करके रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो आप कलर करके कैसे रिप्रेजेंट करोगे, देखो मैंने आपके लिए एक ठो डन किया है, है ना। Twelve by hundred is equal to हमने डेसिमल फॉर्म में क्या लिखा, ज़ीरो पॉइंट वन टू, है ना। अब इसमें आपको जो हंड्रेड का दिया हुआ है इसमें आपको ट्वेल्व बॉक्सेस को सेट करना है, फिल करना है। आप इसको कहीं पे भी कर सकते हो। मैंने जैसे देखिए यहाँ पे one two three four five six seven eight nine eleven and twelve, है ना, ये किया है। आप इसको कहीं पे भी कर सकते हो, है ना। ऐसा नहीं है कि मैंने जहाँ पे किया है आपको उसी को फिल करना है। आप ये इस वाले बॉक्स को भी फिल कर सकते हो, है ना। आप इस वाले बॉक्स को भी फिल कर सकते हो, इस वाले बॉक्स को, बट आपको ट्वेल्व जो है काउंट करके फिल करना है। इसमें बी में नाइन बाई टेन दिया है तो आपको क्या करने हैं, नाइन बॉक्सेस फिल कर देने हैं, ठीक है। आपको एक बॉक्स बस छोड़ देना है, बाकी नाइन बॉक्स फिल कर देना है। ट्वेंटी नाइन है तो आपको इसमें ट्वेंटी नाइन जो है फिल कर देने हैं। ओके, ट्वेंटी नाइन बॉक्सेस कहीं पे भी आप इसको फिल कर दोगे। और सेवन बाई टेन दिया तो ज़ीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा इसका, है ना। आपको क्या करना है, इसमें सेवन बॉक्स को फिल कर देना है। ओके, इसमें आप one two three four five six and seven, three box आप छोड़ दोगे, सेवन बॉक्स आप फिल कर दोगे। इज़ दैट ओके ना? ओके, आई होप आप ये समझ गए होंगे और आप इसको फिल करिए। ओके, और यही आपका होमवर्क है, जो भी आपका बचा हुआ है ये सब आपका होमवर्क है, आप इसको डन करिए और व्हाट्सएप ग्रुप में आप इसको सेंड करिए। ओके, अभी के लिए थैंक यू।